एक सिंपल सा सवाल, what is iPhone for you? Maybe आपके लिए किसी दूसरे फ़ोन की तरह ही हो, आप iphone को कुछ फ़ोन नहीं मानते हो, लेकिन किसी दूसरे के लिए जीने मरने का सवाल हो जाता है कि ना भाई लूँगा तो iphone ही लूँगा, चाहे उसके लिए कुछ ही करना पड़ जाए। लेकिन आपके लिए मे बी आप दो iphone अफोर्ड कर लो एक हफ्ते के अंदर ही या एक महीने के अंदर ही कि भैया दो ले सकता हूँ मैं हर महीने, लेकिन नहीं, नहीं लेना iphone, क्योंकि हमें जाना ही नहीं आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, हमें रहना है एंड्रॉयड के ऊपर ही। बेशक से आपके पास में एक करोड़ रुपए की गाड़ी हो, लोगे पच्चीस हज़ार रुपये वाला फ़ोन। मतलब कई सारे लोग हैं ऐसे जो कि महंगी महंगी चीज़ें अफोर्ड कर सकते हैं, महंगे घर में रह रहे हैं, अच्छी जगह पे रह रहे हैं, लेकिन नहीं, उनको नहीं लेने इतने महंगे फ़ोन, क्योंकि फ़ोन की जितनी ज़रूरत है वो उसी हिसाब से खर्चा कर रहे हैं कि भैया पच्चीस हज़ार में अगर बढ़िया फ़ोन मिल रहा है तो वो ले लेंगे क्या। और कैमरे की जगह तो कैमरा ही है, हमारे पास डी एस एल आर है, लेकिन फ़ोन पच्चीस हज़ार रुपये वाला ठीक है, चल जाता है। कई लोग करते हैं ऐसा, महंगी स्पोर्ट्स कार लेकिन सस्ता फ़ोन। बट कुछ लोग एप्पल ब्रांड के लिए इतने ज़्यादा पागल हैं कि वो कुछ भी कर सकते हैं उसके लिए। एक चाइनीज़ बच्चे ने जो सत्रह साल का था, उसने तो अपनी किडनी तक बेच दी थी और लिया क्या था, iphone सिक्स एस। आज के वक्त में कोई उसे दस हज़ार में भी नहीं खरीदेगा सेकेंड हैंड, लेकिन उसने अपनी प्राइसलेस किडनी बेच दी सिर्फ उसके लिए। और इतने का iphone नहीं पड़ा इसको जितने का इसने अपने इलाज में लगा दिया। हालांकि पूरी कर्जे में डूबे पड़े हैं ये, क्योंकि इसको इन्फेक्शन हो गया था ब्लैक मार्केट के अंदर, इसने अपनी किडनी सेल करी थी iphone के लिए। खैर ये तो चाइना का इंसिडेंट था जो कि इतना बड़ा आप नहीं मान सकते, क्योंकि बंदे ने खुद के ऊपर ही ये सब किया था। लेकिन कर्नाटका के अंदर से इतना शॉकिंग इंसिडेंट सामने आ रहा है कि आप यकीन नहीं मानोगे कि ऐसा भी हो सकता है, कोई ऐसा भी कर सकता है iphone के लिए। एक बंदे ने जो कि लक्ष्मीपुरम का है, कर्नाटका का रहने वाला, वो iphone का ऑर्डर करता है flipkart के ऊपर। अब महंगे वाला ही फ़ोन ऑर्डर करेगा जब कर रहा है तो भाई। इसके बाद में जो flipkart वाला डिलीवरी बॉय होता है वो जाता है उस तरफ जहाँ पे डिलीवरी करनी होती है। अब एक बात रहती है कि इन flipkart वालों को ये मालूम नहीं होता है जो डिलीवरी बॉय होते हैं कि इस बॉक्स के अंदर क्या है। वो अनबॉक्स करने के बाद ही मालूम चलता है कि अरे इसके अंदर इतना महंगा फ़ोन है। तो यहाँ पर जो, जो डिलीवरी बॉय होता है तेईस साल का, इसका नाम नायक होता है, जो कि पहुंच जाता है उस घर पे जहां पर डिलीवरी करनी होती है। वो बीस साल का हेमंत दत्ता होता है जिसने flipkart के ऊपर से iphone के ऑर्डर किए होते हैं। जिसके बाद में जब ये उसके घर पर पहुंचता है, ये कहता है कि भैया इसको अनबॉक्स करो। अब डिलीवरी बॉय अनबॉक्स करता है जिसमें निकलता है iphone. इसके बाद में ये जो हेमंत दत्त होता है जिसने ऑर्डर किया होता है, उसके पास में एक्चुअली में पैसे होते ही नहीं हैं। वो सिर्फ iphone लेना चाहता था, उसकी जेब में iphone होना चाहिए, उसका बस सपना यही था। जिसके बाद में वो किचन से चाकू लाता है और इसके बाद में तेईस साल के नायक डिलीवरी बॉय को मार देता है उस चाकू से। और ये एक्चुअली में इसका प्री प्लान होता है कि मैं ऐसा ही करूंगा डिलीवरी बॉय के साथ में, उसको घर के अंदर बुलाऊंगा और उसके बाद में उसके साथ में ऐसा ऐसा कर दूंगा और बस iphone मेरा हो जाएगा। तो इस हद तक अब लोग पहुंच चुके हैं। और ये दो दिन तक उस डिलीवरी बॉय की बॉडी को अपने घर में संभाल कर रखता है और उसके बाद में तीसरे दिन ये स्कूटी पर रखकर जो कि सीसीटीवी में निकल कर आया है, उसको रेलवे प्लेटफॉर्म पर ले जाता है और रेलवे प्लेटफॉर्म पर ले जाने के बाद में उसको जला देता है और आराम से अपने घर में आके iphone के मज़े ले रहा होता है। जिसके बाद में डिलीवरी बॉय नायक की फैमिली एफआईआर लॉन्च करवाती है, अपने लड़के की मिसिंग की रिपोर्ट करवाती है और उनको ये मालूम चलता है कि रेलवे फाटक पे एक बॉडी पड़ी हुई है। जिसके बाद में ये पता लगता है कि ये बॉडी उसी flipkart के डिलीवरी बॉय की है और ये देखा जाता है कि लास्ट में इसने कहाँ डिलीवरी करनी थी और वहीं से मिलता है हेमंत दत्त, जिसने ये पूरा का पूरा कांड कर रखा होता है और उसकी सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस को मिल जाती है, जिसके अंदर ये बॉडी को रेलवे फाटक के ऊपर ले जा रहा होता है और सिर्फ एक iphone के लिए इसने एक बंदे की जान ले ली होती है, क्योंकि बस इसको iphone चाहिए होता है। इससे पहले हमने पबजी के लिए भी देखा है कि कईयों ने बस पबजी खेलने के लिए अपने घर वालों का मर्डर कर दिया, उनकी जान ले ली सिर्फ पबजी खेलने के लिए। और I think ये पहला इंसिडेंट ऐसा सामने आ रहा होगा मेरे ख्याल से कि iphone के लिए किसी ने किसी की जान ले ली इंडिया के अंदर। बाहर तो ऐसे खैर बहुत कांड हुए होंगे, लेकिन इंडिया के अंदर इस तरीके की चीज़ पहली बार सामने आई है कि ऑनलाइन ऑर्डर करने के बाद में बंदा मर्डर कर देता है, जबकि उसको पता है कि उसके साथ में इन द एंड होने क्या वाला है। तो ये लड़का तो अब जेल जाएगा और पता नहीं कितने सालों की इसको सज़ा होने वाली है, लेकिन एक iphone जैसी छोटी सी चीज़ के लिए एक बंदे की जान ले ली जो कि मेहनत करके कमा रहा था। और अगर मैं बात करूँ iphone के बारे में, तो iphone का लोगों ने हवा बना रखा है कि भैया वो उससे लोगों की मतलब रेपुटेशन या वैल्यू पता लग जाती है कि भैया मैं इसको अफोर्ड कर सकता हूँ तो मेरी वैल्यू ये है। लेकिन लोगों को ये नहीं पता कि भाई एक बार अपना घर देख, एक बार अपनी हालत देख, तेरी जेब से बेशक से iphone निकल जाए लेकिन तेरे को कोई इतनी कोई वैल्यू नहीं मिलने वाली, क्योंकि जिसके पास में iphone नहीं भी होगा ना, बेशक से पाँच हज़ार या छः हज़ार रुपये का फ़ोन हो, लेकिन उसके बोलने के तरीके, उसके कपड़े पहनने के तरीके से ही पता लग जाता है कि ये बंदा अफोर्ड कर सकता है या नहीं कर सकता है iphone. बाकी वैसे तो iphone के चक्करों में लोग किस्तें बंधवा लेते हैं और उसके बाद में साल भर उसकी किस्तें भरते रहते हैं, जबकि उसी पैसे से वो शायद एक बढ़िया बाइक भी खरीद सकते थे।